आइए, आपका फिर से स्वागत है। अभी हम ये सेशन में देखेंगे कि हिप्नोटिज्म में या डीप ट्रांस में कौन से कौन से व्यक्ति जा सकते हैं, उसके कुछ टेस्ट है क्या, कि भाई कौन से लोग डीप ट्रांस में जा सकते हैं, और वो टेस्ट देके हम मालूमात कर सकते हैं शुरू में ही कि कौन सा व्यक्ति डीप ट्रांस में जाएगा। वो टेस्ट वो पास हो गया तो समझना कि वो व्यक्ति डीप ट्रांस में जा सकता है। तो टेस्ट कौन सी है? तो वो चार प्रकार की टेस्ट है। एक है हैंड क्लास टेस्ट, हाथ जो है वो एक दूसरे में ऐसे अटक जाते हैं। दूसरे है आईलिड कैटालेप्सी टेस्ट, मतलब आंखें बंद होने की, चिपकने की टेस्ट। तीसरी है हैंड लेविटेशन टेस्ट, इसका मतलब हाथ ऊपर ऊपर ऐसा हवा में जाता है। और चौथी है बॉडी स्वे टेस्ट, मतलब अपना जो बॉडी खड़े रहते हैं तो बैलेंस जो है वो आगे पीछे हो जाता है और बॉडी आगे पीछे होना शुरू हो जाती है। तो ये चार टेस्ट है। तो हम पहले देखते हैं कि भाई हैंड क्लास टेस्ट क्या है। हाथ चिपकना, हाथ अटक जाना, तो हाथ चिपकने की परीक्षा। तो इसमें हम क्या करते हैं, जिनको इनको संमोहित होता है, स्पेशली हम टेस्ट जो लेते हैं वो स्टेज हिप्नोटिज्म में लेते हैं। स्टेज हिप्नोटिज्म में पूछते हैं कि भाई किसको किसको संमोहित होना है, ऊपर आ जाओ। तो वो स्टेज पे काफी सारे लोग आते हैं। फिर स्टेज पे जो लोग आते हैं उनको हम बैठने के लिए बोलते हैं, बैठ गए। फिर हम बोलते हैं कि ऐसा उल्टा नमस्कार करो, देखो ये ऐसा इस तरह, ऐसा उल्टा नमस्कार, ऐसा उल्टा नमस्कार कर लिया। फिर ये जो उंगलियां हैं, ये उंगलियां एक दूसरे में डालो, अटकाओ। फिर लोग ऐसे उंगलियां अटका देते हैं। फिर उंगलियां अटक गई तो उंगलियां भी अंदर है, मूठ बंद हो गई, अंगूठे ऐसे कर लिए खड़े, और अंगूठे खड़े करके ऐसे पांव के ऊपर दोनों हाथ रखने का है। तो जो हाथ है ये पांव के ऊपर रखने का है, ऐसे पैर के ऊपर। और हम बोलते हैं कि भाई आप दाहिने अंगूठे की तरफ देखते रहो, राइट थंब, और राइट थंब की तरफ देखते रहो और मेरी जो सूचना है उसका पालन करो। तो एक तरीका वो दाहिने अंगूठे की तरफ देखता है और उसको हम ये बोलते हैं कि भाई आपके दोनों हाथ जो है वो चिपक जाएंगे। मैं जैसे जैसे सूचना आपको दूंगा वैसे वैसे दोनों हाथ चिपक जाएंगे। और हाथ चिपकने के बाद में आप दो उंगलियां जो चिपक गई तो आप हाथ अलग अलग नहीं कर सकोगे, आपके हाथ चिपक जाएंगे और उसके हाथ चिपक जाते हैं। तो जिनके हाथ चिपक जाते हैं समझ जाना कि वो डीप ट्रांस में जा सकते हैं। तो एक ऐसी परीक्षा है कि हम ऐसा हाथ ऐसे कर लिए, उल्टा नमस्कार कर लिया, अंगूठे ऐसे लगा लिए और हाथ पैर के ऊपर रख लिए। हम बोलते हैं कि भाई दाहिने अंगूठे की तरफ देखो। अभी वो सूचना जो है मैं अभी आपको देता हूँ। सूचना ऐसी है कि आप दाहिने अंगूठे की तरफ देखते रहो, आप दाहिने अंगूठे की तरफ देखते रहो, दाहिने अंगूठे की तरफ देखते रहो, दाहिने अंगूठे की तरफ देखना है। आपका पूरा ख्याल आप दाहिने अंगूठे की तरफ देखो, वहां रखो, इधर उधर देखने का नहीं है। पूरा कंसंट्रेशन आप हाथ के ऊपर रखो, दाहिने अंगूठे की तरफ देखो, और आपके हाथ जो है, आपकी उंगलियां जो है वो धीरे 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 बहुत भारी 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 हो जाएंगी। उंगलियां धीरे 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 चिपक जाएंगी, उंगलियां चिपक जाएंगी, हाथ भारी हो रहे हैं, उंगलियां चिपक रही है, अधिकाधिक भारी हाथ हो रहे हैं, उंगलियां चिपक रही है, उंगलियां चिपक रही है, हाथ भारी हो रहे हैं। अभी मैं 1 से 3 तक गिनती करूंगा और जैसी जैसी गिनती बढ़ती जाएंगी वैसी वैसी आपके हाथ की उंगलियां और चिपक जाएंगी, बहुत ताकत से चिपक जाएगी और उसके बाद में आपको हाथ अलग अलग करना असंभव होगा। 1, उंगलियां चिपक गई है, बहुत ज़्यादा चिपक गई है, भारी भारी हो रही है। 2, उंगलियां चिपक गई है और 3 उंगलियां चिपक गई, हाथ अलग अलग होंगे नहीं, उंगलियां चिपक गई है। अभी हाथ अलग अलग करने की कोशिश करो, हाथ अलग अलग होंगे नहीं। अब ऐसा बोलने के बाद में लोग कोशिश करते हैं हाथ अलग करने की और कम से कम 25% लोग हाथ अलग नहीं कर सकते, उनके हाथ चिपक जाते हैं। फिर मुझे जाके उनके हाथ को हाथ लगाना पड़ता है और फिर बोलना पड़ता है कि आपकी उंगलियां अभी ढीली हो रही है, ढीली हो रही है, ढीली हो रही है, आपकी उंगलियां ढीली करो, ढीली करो। मैं भी 3 से 1 तक उल्टी गिनती करूंगा। जैसी जैसी गिनती कम कम होते जाएंगी वैसे वैसी आपकी उंगलियां ढीली हो जाएंगी और हाथ अलग अलग हो जाएंगे। 3 उंगलियां ढीली करो, 2 उंगलियां ढीली करो, 1 उंगलियां ढीली करो, हाथ अलग अलग हो जाएंगे, हाथ अलग अलग करो। तो इस तरह का ये होता है कि उंगलियां चिपक जाती है, हाथ अलग अलग कर नहीं सकते और फिर जब 3 2 1 ऐसी उल्टी गिनती करते हैं और हाथ अलग अलग करो ऐसा बोलते हैं तो हाथ अलग हो जाते हैं। तो यह हुआ कैसे? तो यह हुआ ऐसा है कि कुछ लोग, 25% लोग बहुत जल्दी सम्मोहित हो जाते हैं, जल्दी हिप्नोटाइज हो जाते हैं। और जैसा जैसा मैं भी उनको बोल रहा हूँ कि आप दाहिने अंगूठे की तरफ देखो, दाहिने अंगूठे की तरफ देखो, तो देखते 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 तो सम्मोहित हो जाते हैं। और जैसा उनको बोला कि अभी हाथ चिपक रहे, उनके हाथ चिपक जाते हैं। कि सम्मोहन की अवस्था में आपको जो बोला वो सही लगता है, जो बोला वैसा आदमी करने लगता है और हाथ चिपक जाते हैं। और मैंने फिर बोला कि भाई हाथ निकालो तो हाथ निकल जाते हैं। तो फिर ये जो लोग हैं, जो 25% लोग हैं स्टेज पे जितने भी आए हैं, उनमें से 25% लोग जो है वो उनको हम बोलते हैं कि आप रुक जाओ, बाकी लोगों को हम भेज देते हैं। इसका मतलब ये लोग जो है इनके ऊपर हम कुछ प्रयोग करके बता सकते हैं और ये लोग डीप ट्रांस में जा सकते हैं। तो ये हो गई पहली टेस्ट। अब दूसरी टेस्ट जो है वह है आंखें चिपकने की परीक्षा। और इस प्रकार की होती है कि लोगों को हम बोलते हैं कि आंखें चिपक के बैठ जाओ, आंखें बंद करके बैठ जाओ और मेरी आवाज़ सुनो, दूसरी कोई भी आवाज़ सुनने की नहीं, दूसरी कोई भी आवाज़ की तरफ ध्यान देने का नहीं, और एकदम रिलैक्स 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 हो जाओ, आंखें बंद, पूरा बदन रिलैक्स हो रहा है, पूरा बदन रिलैक्स करो, पूरा बदन रिलैक्स, सिर्फ मेरी आवाज़ सुनो, बाकी कोई भी आवाज़ सुनने की नहीं, दूसरी कोई भी आवाज़ की तरफ ध्यान देने का नहीं, पूरा बदन रिलैक्स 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 करो। आपको ऐसा महसूस होगा कि आपकी आंखें भारी भारी हो रही है, आंखों की पलकें बहुत भारी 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 हो रही है, आंखें भारी भारी हो रही है। मेरी आवाज़ सुनो, आवाज़ की तरफ ध्यान दो, आंखें भारी हो रही है, आंखों की पलकें बहुत भारी हो रही है, बहुत ज़्यादा आंखें भारी हो रही है, पलकें चिपक रही है, आंखों की पलकें चिपक जाएंगे एक दूसरे को, बहुत ज़्यादा चिपकना चालू हो जाएगा। मैं अभी 1 से 3 तक गिनती करता हूँ, जैसे जैसे गिनती बढ़ती जाएंगी वैसे वैसे आंख की पलकें चिपक जाएंगी, आपको मतलब गहरी सम्मोहन अवस्था आ जाएगी। 1, आंखें चिपक रही है, आंखों की पलकें चिपक रही है। 2, पलकें चिपक रही है, और 3, आंखों की पलकें चिपक गई। अब ये जितनी ज़्यादा कोशिश करेगा आंख खोलने की उतनी ज़्यादा वो चिपक जाए, जितनी ज़्यादा कोशिश करेगा उतनी ज़्यादा चिपक जाती है। तो ये 25% लोग जो है कि लोग वो ऐसे डीप ट्रांस में जाते हैं और उनकी आंखें चिपक जाती है, आंखें खुलती नहीं है। फिर मुझे जाके उनके आंखों को हाथ लगाना पड़ता है। मैं बोलता हूँ कि आंखें ढीली करो, रिलैक्स करो, पलकें ढीली करो, रिलैक्स करो। ऐसा जब बार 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 बोलते फिर धीरे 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 वो आंखें खोलते हैं। तो इसका मतलब यह है कि ये लोग अच्छे डीप ट्रांस में जा सकते हैं। पहले इसमें इतने डीप ट्रांस में गए, वो पहला एनकाउंटर है, पहली बार है, पहला सेशन है और इतना डीप ट्रांस में गए और 2-3 बार प्रैक्टिस कर लिया तो बहुत ज़्यादा डीप में जा सकते हैं। तो हो गई दूसरी टेस्ट। तीसरा टेस्ट जो है कि आपका हाथ जो है ऐसा हाथ रखने का है चेयर के ऊपर, रिलैक्स करो ऐसा बोलने का है, और रिलैक्स करने के बाद में आंखें बंद करो बोलना है, और आंखें बंद करने के बाद में सूचना देना है कि आपका हाथ बहुत ही हल्का हल्का हो रहा है, आपका दाहिना हाथ बहुत ही हल्का हल्का हो रहा है, बहुत हल्का हल्का हो रहा है, और उसको ऐसा आपको महसूस हो रहा है कि उसको फुगे बांध दिए गए, बहुत ही हल्का हो रहा है, बहुत ही हल्का, फुगे बांध दिए गए, और वो इतने फुगे बांध दिए, इतना हल्का हो गया कि हाथ ऊपर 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 उठना शुरू हो गया। तो आपका हाथ ऊपर जा रहा, हवा में जा रहा, हाथ ऊपर जा रहा, हवा में जा रहा है, और ऊपर हवा में जा रहा है। ऐसा करके करते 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 ऐसा हाथ पूरा ऊपर जाता। तो हिप्नोटिज्म का ये अगला पार्ट है कि भाई ये टेस्ट जो है, मतलब पहली टेस्ट हमने दिया हाथ चिपकने की, और दूसरी टेस्ट दिया आंखें चिपकने की, और जिसमें आंखें चिपक गई। फिर तीसरी टेस्ट हमने दिया ये हाथ, हैंड लेविटेशन टेस्ट, हाथ ऊपर ऊपर जा रहा है और हाथ ऊपर गया, इसका मतलब वो अच्छा संमोहित हो रहा है, और पूरा हाथ ऊपर गया, अच्छा संमोहित होगा, मतलब ये डीप ट्रांस में जा सकता है। फिर हम बोलते हैं कि हाथ नीचे लाओ, हाथ नीचे लाता है और ढीला करके आप भी आंखें खोलो, आंखें खोल देता है। तो ये हो गई हैंड लेविटेशन टेस्ट। यदि हाथ ऊपर उसका गया, हवा में गया, इसका मतलब ये डीप ट्रांस में जा सकता है, उसको भी हम बोलते हैं स्टेज पे रुको। तो पहला जो है कि हाथ चिपक गए, दूसरी है आंखें चिपक गई, तीसरा हाथ ऊपर चले गया। इसका मतलब ये सभी टेस्ट को फॉलो कर रहा है। ऐसे लोग जो है वो फटाफट फटाफट जैसा बोल रहा वैसा वैसा हो रहे थे, इसका मतलब ये डीप ट्रांस में जा सकते हैं और इनके ऊपर हम कोई भी प्रयोग करके बता सकते हैं। और इनको यदि हम सूचनाएं देते हैं तो वो सूचना भी ग्रहण करेंगे और जल्दी उनको फायदा होगा। चौथी टेस्ट जो है वह है बॉडी स्वे टेस्ट, मतलब बॉडी आगे पीछे आगे पीछे आगे पीछे होना। हम उसको बोलते हैं कि पैर दोनों पास पास में लाके खड़े हो जाओ, दोनों पैर पास में लाके खड़े हो जाओ, देखो और आंखें बंद करो, आंखें बंद करो, मेरी आवाज सुनो, मेरी आवाज सुनने का है, मैं तुम्हारे पीछे खड़ा हूं, डरो मत, आंखें बंद, रिलैक्स रिलैक्स, आंखें बंद करो और ऐसा महसूस करो कि अपनी बॉडी जो है वो एकदम हल्की हल्की हो गई है, बॉडी हल्की हल्की हो गई और आगे पीछे पीछे आगे आगे पीछे ऐसा धीरे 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 हिलना शुरू हो गई है, ऐसा उसको हम बोलते रहते हैं। बॉडी स्वे हो रही है, आगे पीछे आगे पीछे, और जोर जोर से जोर जोर से होना शुरू हो जाएंगी, और जोर जोर से आगे पीछे आगे पीछे हो रही है। डरो मत, मैं पीछे खड़ा हूँ। ऐसा कुछ हो गया कि आप पीछे गिरना ऐसा लगता है तो कुछ फिक्र मत करो, आप गिरोगे नहीं, मैं पीछे खड़ा हूँ। बॉडी पीछे पीछे जा रही है और पीछे जा रही है, अभी पीछे जाना चालू हो गया और पीछे जाना चालू हो गया और पीछे जाना चालू हो गया, और वो ऐसा गिर जाता, फिर हम उसको पकड़ लेते। तो इसका मतलब ये डीप ट्रांस में जा सकता है। या आगे गिर जाती है ऐसा हम बोलते, तो आगे वो सामने झुक जाता है और गिर जाता है, तो उसको हम पकड़ लेते हैं। तो ये बॉडी स्वे टेस्ट मतलब बॉडी आगे पीछे होना, और ये भी ये पास होता है, ये बॉडी ऐसे आगे पीछे होती है तो इसका मतलब ये टेस्ट पास हो गया और ये डीप ट्रांस में जाता है, ये डीप ट्रांस में जा सकता है। तो ये जो लोग इसमें कहीं इसमें पास होते नहीं है तो ये लोग डीप ट्रांस में जा सकते नहीं है, इनको प्रैक्टिस करने की आवश्यकता है। वो लाइट में जाएंगे, बाद में फिर मीडियम में जाएंगे, बाद में फिर डीप में जाएंगे। और कुछ लोग पहले ही डीप में गए और डीप में गए, इसका मतलब 4 टेस्ट में से कोई भी एक टेस्ट पास करना या चारों भी पास करना। और उसमें मैं फिर से दोहराता हूं, हैंड क्लास्प टेस्ट, हाथ चिपकने की परीक्षा, आंखें बंद करने की मतलब आईलिड कैटालेप्सी टेस्ट, आंखें बंद करने की परीक्षा, तीसरी है हैंड लेविटेशन टेस्ट, हाथ ऊपर जाने की परीक्षा, और चौथी है बॉडी स्वे टेस्ट, बॉडी आगे पीछे होकर पीछे गिरने की या आगे गिरने की परीक्षा। तो ये चारों टेस्ट हम जब उसको देते हैं और वो पास हो जाता है तो डेफिनेटली वो डीप ट्रांस में जा सकता है। एक भी पास हो गई तभी भी वो डीप ट्रांस में जा सकता है। और वो एक बार यदि हमको मालूम पड़ा कि ये डीप ट्रांस में जा सकता है तो हम उसको फटाफट फटाफट ठीक कर सकते हैं। Thank you very much.